चलिए आज की वीडियो में एक पोएम की स्टडी करते हैं जिसका नाम है अमंडा, जिसको रोबिन क्लेन ने लिखा हुआ है। और अमंडा एक लड़की का नाम है जिसको उसकी माँ के द्वारा कुछ निर्देश दिए जाते हैं। तो देखते हैं क्या निर्देश दिए जाते हैं। तो पहले स्टेंजा में लिखा हुआ है don't bite your nails. Don't मतलब नहीं, बाइट मतलब काटो, your nails मतलब अपने नाखूनों को नहीं काटो दांतों से अमंडा, ऐसा उसको निर्देश दिया गया है। सेकंड में लिखा है डोंट हांच मतलब होता है उछालना, मत उछालो, your shoulder मतलब कंधों को, तुम अपने कंधों को नहीं उछालो अमांडा। स्टॉप मतलब रोको, that स्लोचिंग, स्लोचिंग मतलब होता है झुकना, इस तरह से झुकना रोको, और एंड सिट अप और बैठ जाओ, स्ट्रेट मतलब होता है सीधे, और सीधे से बैठ जाओ अमांडा। तो यहाँ पर कुछ माँ के द्वारा निर्देश दिए गए जिससे वह क्या हो जाती है, परेशान हो जाती है। तो वह सोचती है देर मतलब वहाँ, इस मतलब है एक, ए मतलब एक, लैंग्वेज मतलब होता है शांत, और एमरल्ड मतलब होता है हरा, और सी मतलब क्या होता है समुद्र होता है। तो वहाँ पर क्या है, एक हरा और शांत समुद्र है। वेयर मतलब जहाँ पर, उस समुद्र में, सोल मतलब अकेले ही, इनहेबिटेड मतलब होता है निवास करना, तो वहाँ पर अकेले ही वह निवास करती, इसमें मतलब मैं अकेले ही वहाँ पर वो निवास करती। और ए मेरमिट मतलब होता है जलपरी, वह जलपरी बनकर क्या करती, ड्राफ्टिक मतलब भ्रमण करती, और ब्लिसफुली मतलब होता है आनंदपूर्वक, उस समुद्र में वह आनंदपूर्वक क्या करती, भ्रमण करती। तो आगे देखते हैं कुछ उसको निर्देश दिए गए हैं। तो क्या दिए गए हैं, यहाँ पर क्वेश्चन किया गया है, did you finish, क्या आपने फिनिश किया है योर होमवर्क, मतलब अपना काम को फिनिश कर लिया है क्या Amanda. Did you tidy, tidy मतलब होता है साफ करना होता है, तो क्या आपने साफ किया है योर रूम, अपना रूम साफ कर लिया है अमांडा। आई थॉट मुझे लगता है, I told मैंने कहा था, यू मतलब आपसे, टू क्लीन मतलब साफ करने के लिए, क्या साफ करने के लिए कहा था, योर शूज आपके जूतों को साफ करने के लिए मैंने कहा था, ऐसा उसकी माँ कहती हैं। आगे देखते हैं तो अपनी माँ से वह परेशान हो जाती है, इसलिए वह सोचती है यदि मैं क्या होती, I am an orphan, orphan मतलब होता अनाथ, यदि मैं अनाथ होती तो वो क्या करती, रोमिंग मतलब घूमती, और कहाँ घूमती, स्ट्रीट मतलब होता है सड़कों पर, तो वह अकेली सड़कों पर घूमती, और वो क्या करती सड़कों पर, आई पैटर्न, मैं पैटर्न बनाती, और कहाँ बनाती, सॉफ्ट डस्ट मतलब होता है मुलायम धूल पर, और विथ मतलब होता है के साथ, और माय मतलब मेरे, हुज्ड मतलब होता है शांत, और बेयर फीट मतलब होता है नंगे पैर, तो वह अपने नंगे पैर और शांत पैरों से वहाँ सॉफ्ट डस्ट पर क्या बनाती, वो पैटर्न मतलब चित्र बनाती। और वहाँ पर अकेल अकेली होती, कोई टोकने वाला नहीं होता, इसलिए वो कह रही है जो साइलेंस है मतलब वो शांति है वहाँ पर, इस गोल्डन वाली मनमोहक या सुनहरी है। और जो फ्रीडम मतलब आज़ादी होती वो कैसी होती उसकी, स्वीट मतलब मधुर, उसको आज़ादी कैसी लगती, मधुर लगती। चलिए नेक्स्ट स्टेंजा में देखते हैं उसको कुछ निर्देश दिए गए हैं। तो क्या है, डोंट ईट, डोंट मतलब नहीं, ईट मतलब मत खाओ, दैट चॉकलेट मतलब उस चॉकलेट को तुम मत खाओ अमांडा। रिमेंबर मतलब याद करो, योर मतलब तुम्हारे, इकने मतलब होते हैं मुहासे होते हैं, तो जो उसको पहले चॉकलेट खाने से क्या निकल आए थे, मुहासे निकल आए थे, तो उसकी माँ उसको रिमेंबर करा रही है कि तुम अपने मुहासों को याद करो, इसलिए उस चॉकलेट को मत खाओ। विल यू प्लीज़, क्या आप लुक एट मतलब देखेंगी, मी मतलब होता है मेरे, मेरी ओर। तो माता जी बोल रही हैं क्या आप मेरी तरफ देखने का कष्ट करेंगी। व्हेन मतलब जब, I am speaking जब मैं बात कर रही हूँ, टू यू मतलब आपसे। तो माता जी उसको वो देखती है और बात करती हैं, तो इसलिए बोलती है। और अमंडा क्या करती है, अपनी गर्दन को नीचे कर लेती है, तो इसलिए माँ उसको निर्देश दे रही हैं जब मैं आपसे बात करूँ तो मेरी साइड देखने का कष्ट करें। तो इस तरह से उसकी माँ के द्वारा कुछ निर्देश दिए गए, इससे वह परेशान हो जाती है। तो इसलिए वह सोचती है यदि मैं क्या होती, I am Rapunzel होती। रिपुंजल एक परियों की कहानी की लड़कियों का नाम है। तो I am Rapunzel, मैं यदि क्या होती, रिपुंजल होती, तो I have not a care, मुझको किसी की परवाह नहीं होती। जो लाइफ है और कहाँ होती उसकी लाइफ, इन अ टॉवर के अंदर होती। और जो टॉवर के अंदर जो ज़िंदगी है उसकी इस मतलब है और कैसी होती उसकी, ट्रानक्विल मतलब होता है शांत और रेयर मतलब होता है दुर्लभ। तो उसकी ज़िंदगी कैसी शांत और दुर्लभ होती। और I will certainly, certainly मतलब निश्चित रूप से, नेवर मतलब कभी नहीं, let down मतलब होता है नीचे करना, माय ब्राइट हेयर, मैं अपने ब्राइट हेयर को कभी नीचे नहीं करती। तो यहाँ पर स्टेंजा में बताया जा रहा है कि जो अमंडा है वो रिपुंजल बनना चाहती है। जो रिपुंजल है और परियों की कहानी की एक लड़की का नाम है जिसको बूढ़ी चुड़ैल के द्वारा एक टॉवर के अंदर बंद कर दिया जाता है और वहाँ से एक राजकुमार निकलता है और उसके जो बड़े बड़े बाल रहते हैं तो राजकुमार उस बालों को पकड़ कर ऊपर चढ़ जाता है और उसको आज़ाद करा देता है। लेकिन यहाँ अमंडा सोचती, अमंडा कह रही है कि मैं अपने बालों को कभी नीचे नहीं करूँगी किसी व्यक्ति के लिए और मैं वहाँ पर रहना चाहती हूँ, मैं आज़ाद नहीं होना चाहती हूँ। तो लास्ट स्टेंजा देखते हैं तो क्या लिखा, स्टॉप मतलब होता है रोकना या बंद करना, सल्किंग मतलब होता है बदतमीजी, तुम अपनी बदतमीजी को बंद कर दो, एट वंस मतलब होता है तुरंत ही अमंडा। तो यहाँ पर माता जी कहती है तुम अपनी बदतमीजी को तुरंत ही बंद करो। यू आर ऑलवेज, ऑलवेज मतलब होता है हमेशा, सो मतलब अत्यधिक, मूडी मतलब होता है मनमानी, तुम अपनी अत्यधिक मनमानी करती रहती हो अमंडा। एनीवन मतलब कोई व्यक्ति, वुड थिंक मतलब सोचेगा, दैट मतलब कि, आई मतलब मैंने, नेक्ड मतलब डांटा है, एट यू मतलब आपको मैंने डांटा है, ऐसा कोई व्यक्ति सोच सकता है।